असलाम नेकुम गाइस कैसे आप लोग और आज फिर हम लोग एक न्यू क्लास के साथ आए हैं जिसमें आज हम आईशेड और आई मेकप के ऊपर बात करेंगे तो मेरे नहीं देखने वालों को मैं बता चलू कि मैं हूँ आईशा मैफूस आपकी व्यूटिशन टीके और हम लो आज कल अल्टनेर डेस के ऊपर आती हैं Monday, Wednesday and Friday आप लोग मुझे जॉइन कीजिए और इसमें बहुत ही इंफर्मेटिव वीडियो होती हैं क्लास के आप लोग को बहुत कुछ देखने का बहुत कुछ सीखने का चांस मिलेगा इसके अंदर और आज जो हम दोग आई मेकप के करना है तो उसके उपर हम बात करेंगे हमाई last class थी उसमें ने जो है आइब्रो के बारे में complete आपको इंफर्मिशन दी और बताया था कि हमें आइब्रो फेस्ट्रिप के हिसाब से कैसे जो है वो बनानी होती है और हम कैसे जो है अपको शेप दे सकते हैं तो आज जो हम आइ बोट पे समझा देती हूं और फिर इंशाला मैं आपको इसको प्रैक्टिकली भी देखा दूंगी और सिखा भी दूंगी तो चली चलते हैं जादा बात नहीं करते हैं बोट पे सीखते हैं आप लोगों के लिए आइब्रो जो है वो और यहां पर हम एक आई ड्रॉ कर लेते हैं और अब मैं आप लोगों को बताती हूं कि यह किस तरह से हमें समझने में असानी होगी तो यह मैंने एक आई ब्रो ड्रॉ की है और यहां पर मैंने आप लोगों के लिए एक आई ड्रॉ कर दी है ठीक है यह आप अपनी आई को जोए वो आप अपने हिसाब से जोए वो अब यहां पर यह क्या है यह जो आँख का यह वाला एरिया होता है विल्कुल इसको कहते हैं इनर कॉर्णर या इनर वी ठीक है इसको साथ ही कहते हैं टियर डक्ट ठीक है यह एक वी बन रहा है न यह आप देख सकते हैं ठीक है और यह हमारी क्या है यह हमारा है आउटर वी आउटर वी ठीक है यहां पर एक क्रीज एरिया होता है यहां पर एक जो लाइन से ड्राउ होती है जब हम आई खोलते हैं तो यहां पर एक लाइन ड्राउ होती है इसे हम क्या कहते है यह होता है क्रीज एरिया यह आप लोग देख सकते हैं ठीक है और यह जो एरिया होता है यह जो आइब्रो के साथ होता है इसको हम क्या कहते हैं ब्रॉबॉन एरिया तural के द्रॉबॉन एरिया होता है जहां हम अपना हाइलाइटर अप्लाई करते हैं ठीक है यह जिया होता है इसको हम क्या रोग करते हैं हम डार्कर शेड अपिलाई करते हैं और इससे उपर जो एक ब्रॉबोन और क्रीज एरिया के दर्म्यान वाला जो स्पेस होता है इसमें हम कौन सा शेड यूज करते हैं लाइटर शेड यूज करते हैं यह हमारा क्या होता है लीड एरिया चीक के यह हमारी क्योंसि होती है लाइन यह जो हमारी आ रही होती है आंक के साथ इसको हम कहते हैं अपर लैस है लाइन और यह जो हमारी नीचे वाली होती है यह आंग के साथ जो एक आरी होती है इसको हम क्या कहते हैं लोर लैश लाइम यह आप लोग को समझ में आ गया होगा यह हमारा ब्रोबोन एरिया है जो आइब्रो के नीचे होता है इसको क्या कहते हैं ब्रोबोन एरिया ठीक है यह जो आँख खोलने पर एक line से create होती है इसे क्या कहते हैं crease area यह जो eye का inner corner होता है आँख के अंदर वाला जो यह कोना होता है इसको क्या कहते हैं tear duct या inner V और यह जो आँख का यह बाहर वाली जो side होती है इसको हम क्या कहते है organised चुंपर वाली जो टीज्ट के ऊपर कि इसको कई रिश लाइन फैनlingen आपर लैश लाइन की है ऐए जो आख के नीचे, एक हुटढकर जा होती है सबैसे को पारे गाइश Ce ऑब हम इसको पहले हमने देखा कर देखिए कौन कोन से यह उरिय को है किया कहते हैं आयोग कि आपने समझ में आगया हूगा कि हम क्या कहते हैं अब हम इस इसको डिपाइं करेंगे कि अगर हमने difficult को क्या ओफ पर ह quests ठी कि हमारा यूप हो अगर हम ने minute color यूज़ करने है अपनी आंगों किस तरहां से शयग प्रशन कर दिना soprattutto temas coral aim and Picarableauties अघ्ट तो हमने क्या करना है हमने अपनी आँख को 3 हिस्तों में कर देना है कि यह क्या हो गया यह हमारा बन धर्ड एरिया हो गया यह उपने थ्री थार्ड एरिया हो गया ठीक है अब हमने क्या करना है हमने अपनी जो डार्कर शेड है हमने वो अपने आउटर भी पर यूज करना है यह मैं यहाँ पर क्रीज क्रियेट कर देती हूं ठीक है यह हमारा क्रीज का एरिया हो गया जैसे के अभी मैंने आपको समझाया था यह हमारा हाइलाइटर एरिया हो गया यहाँ पर हाइलाइटर एरिया हो गया यह हमारा आउटर भी हो गया यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे थ्री थर्ड एरिया पर डार्कर शेड ठीक है यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे मेडियम शेड और यह एरिया जो हमारा है यहाँ क्या यूज करेंगे लाइटर शेड और जो हमारी आँख का ये वैला इनर भी एरिया है यहाँ हम क्या यूज करेंगे हम यूज करेंगे हाइलाइटर हाइलाइटर यूज करेंगे तो हमें क्या डिफाइन हुआ कि हमने आउटर भी में वन थर्ड एरिया जो ये है इस पे हमने और हमने कैसी करना है थ्री पार्ट में कैसी करना है कि हमारा जो आईबोल का एरिया है वो हमारा वन थर्ड एरिया है यानि जहां से आईबोल स्टार्ट हो रही है और जहां एंड हो रही है उस हिस्ते को हमने पार्टिशन करना है उससे पहले वाला हिस्सा हमारा 1 थर्ड है यह 2 थर्ड है और यह 3 थर्ड है यानी हमारा 3rd part है अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हमने किस तरह से colors को apply करना है हमने brow bone area पे highlighter use करना है हमने outer view में darker shade use करना है हमने second half में medium shade यूज़ करना है और then हमने lighter shade यूज़ उच्छा है और यह हमारा inner भी हो गया तो हमने highlighter again यूज़ करना है अपनी आंख को enhance करने के लिए और यह हमारा यह है यहां पर यहां हम अपना liner यूज़ करते हैं यह आप लोग को अप समझ में आ गया होगा अब मैं आप लोग को समझाती हूँ कि अगर हमने three colors नहीं यूज़ करने हैं और हमने just two colors यूज़ करने हैं तो वो two colors हम कैसे apply करेंगे ठीक है अच्छा आप लोग को मैंने यह तो बता दिया कि हमने three parts में अगर अपने eyes को divide करना है तो वो कैसे करना है अब अगर हम just two colors यूज़ कर रहे हैं तो हमने क्या करना है कि हमने अगर two colors हम यूज़ कर रहे हैं और हम rule क्या use करेंगे हम one by three use करेंगे plus two by three use करेंगे यानि हम अपने इस part के उपर एक color यूज़ कर रहे है लाइट अगर हमने golden color यूज़ किया है तो हम यहां use कर रहे हैं और यह बाकी का part हमारा मैट कलर में या जो भी हम देनक चाहते हैं color यहां पर black color या जो भी हमारा red color है तो तो two third part में क्यूंकि हमारा one third part यह है two third part यह है कि हम two third plus one third करें तो हम क्या करेंगे हम इस portion में जो है वो एक color यहां पर matte color यूज़ करेंगे और यहां पर हम अपना अगर हम shimmer देना चाहरे हैं तो हम यहां यह color यूज़ करेंगे second और three colors का तो मैंने आपको प्लस three two plus three और three plus three तो अब आप लोग को बड़ी तरह से समझ में आ गया होगा कि हमने कैसे काम करना है और हमने किस तरह से colors apply करने है और मैंने आपको यह भी बता दिया है कि हमें अपने और हमने इस तरह एक लाइन नहीं आनी चाहिए कि हम आइशेड लगा रहे हैं अगर तो हमारी एक color यहां पे लग नज़र आ रहा है एक color यहां पे लग नज़र आ रहा है हमें color mixing इस तरह से करनी है कि हमारे कोई line create नहीं हो हमारे colors एक दूसरे के अंदर merge होए हूँ एक line ना create हो रही हो एक merging color जो है वह जब हम blending करते हैं तो हमारी दोनों colors यहां आके merge हो रहे होते हैं ठीक है अब समझ सकते हैं इस बात को तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हमने किस तरह से makeup को apply करना है हमारा यह pupil है हमने इसको जरूर माइंड में रखता है कि हमने इसी के हिसाब से अपने eye colors को divide करना है अपनी eye के parts को divide करना है अब आप लोग बड़ी इची तरह से समझ भाए होंगे कि हमें कौन सा काम करना है कौन से eye shade कहां apply करने है और कैसे इसको merging करनी है और कैसे हमने अपनी crease line को देखना है कहां outer भी है कहां हमारा brow bone area है तो यह सब आप लोगों को बड़ी इची तरह से समझ में आ गया होगा तो आप मैं आपको प्रैक्टिकली भी करके दिखा देते हू ताकि आप लोगों को बड़ी तरह से समझ में आए जी गाइस तो मैंने सोच रहे कि आप लोगों को लिए वो लाइब देखा दू ठीक है कि पिक्टर्स में और वो सब में तो मैं आपको समझाए रही हूं तो आज मैंने चुए हो महीं डॉटर को बहुत शौके में वीडि अच्च शिछ जिए हमारा अइब्रो है और हमारा ऑई का एरिया जहां है जो हमने में बेकप करना होता हुार तो यहां पर यह जो कॉर्नर है यह है इनर वी त्विशտ किशला आज नहीं खुलेगा यह इनर भी ठीके यह है इनर भी जिसके आजब तेर धॉं गुट्ट Sarla आप यह तेर सब्सुराइब आप आउटर भी कर दो शायें 1,2,3 अधिक है यहां है जैसे सारे उटेंज्ड ने आयवरी गोरी अधिन den आयवरी ऑंडे को यह नाय को बशलने आयवरीDook यह नजर न आए तो यह हमारा जो एरिया है यह ब्रॉबोन एरिया तो यह एक यह एक लाइन बन रही है एक लाइन सी क्रियेट हो रही है तो यह जो लाइन क्रियेट हो रही है यह इनका कुन सा एरिया है यह इनका बंद करिया है यह इनका क्रीज एरिया है यह आप लोग देख सकते है अदसना यह आप देख सकते हैं यह इनका क्रीज एरिया है ठीक है बंदो आँख, यह आपने देखा, यह इनका क्रीज एरिया है, ठीक है, यह इनकी लैश लाइन है, ठीक है, आँख खोली, यह इनकी लोर लैश लाइन है, यह इनकी लोर लैश लाइन है, और यह इनकी अपर लैश लाइन है, ठीक है, अब जो हमारा क्रीज एरिया है, ठीक है, इस पे हम हमेशा darker shade देते हैं अपना eye shade का हम darker shade apply करते हैं और इस आंख को लिए ज़रा यह रेखिए यह यह इनका यहाँ पर darker shade apply होगा और इस से उपर यह हम lighter shade use करते हैं यह यहाँ पर lighter shade use होता है then crease area पर darker shade use होता है बंद करिया और यह इनका lid area है eyelid ठीके अब अगर हमने colors ज्यादा use करने हैं तो हमारा जो है आंख का यह 1 3rd area होगा बेखिए और यह 2 3rd area और यह और यह 1 3rd area होगा थीकैं » three colors use कर रहे हैं तो हम इस area पे darker color use करेंगे ठीक है यह जो outer भी है इसके साथ हम one third area पे darker color use करेंगे then यहाँ पे medium color use करेंगे और यहाँ पे हम light color use करेंगे ठीक है यह आपनों को समझ में आ रहा है यह इतना area जो इनके नीचे आंक का iris है ठीक है यानि आंक की पुदली है round round जो हमें lens नजर आ रहा है यह हमने बस इतना area जो है यह यहाँ पे अच्छा नॉर्मल ही जब हम जो shimmer लगाते हैं वह हम इस area पे लगाते हैं इस area पे हम lighter shade रखते हैं यहाँ पे हम shimmer apply करते हैं और यह वाला जो आंक का area है outer भी इस पे हम darker shade लगाते हैं इसी तरह यह darker shade हम crease area पे भी लगाते हैं और crease area से उपर हम lighter shade यूज़ करते हैं और फिर हमारा यह आ जाता है brow bone area जहाँ पे हम highlighter यूज़ करते हैं हम अपने tear duct के उपर भी highlighter यूज़ करते हैं कर सकते हैं यह tear duct कहते हैं यह inner baby कहते हैं यह tear duct है और इस ही और इनर भी भी कहते हैं अब यह वाला area यह lower lash line यह देख सकते में एपकर के अब बाते हैं दियर में नहीं को अब कर दो चुन् millennials, और उनकी खोले है Hang करेको बाते हैं जिम्हें भाड़िये हमें कोसा थाले है हो रही है यह हमारा क्रीज एरिया होता है जिसके उपर हम डार्कर शेट देते हैं और इससे उपर हम बहुत ही लाइटर शेट देते हैं समझ में आगया आप लोगों को आज के लिए इतना है गाइस थेंक यू अलाहफिर्स